Once again back to my channel friends, आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ Cavity boxes मैंने कहाँ से लिए हैं और इसे किस तरह से क्रिएट करते हैं। ये देखिए, ये 24 कैविटी का बॉक्स है, फ्लोरल पैटर्न है। मैंने यहाँ पे वुडन यूज़ किया है, कुछ दिवाली के पैटर्न्स यूज़ किए हैं। देखिए, ये Cavity boxes में पहले से हर पोर्शन के एज बने हुए हैं, उसकी फोल्डिंग्स हमको ध्यान रखनी है और बहुत आसानी से आप ये कैविटी बॉक्स बना सकते हैं। जितने भी Cavity boxes हो उसमें हर जगह आपको सिंगल सिंगल लाइंस दिखेंगी और उसी लाइंस को अंदर की ओर प्रेस करते हुए आपको बहुत अच्छे से उसे फोल्ड करना है और उसी फोल्डिंग के अकॉर्डिंग आपको इसे अंदर की ओर मोड़ करके प्रिपेयर करना है। ये साइड में जो पट्टी दिख रही है इसके अकॉर्डिंग ही दो आपस में लाइंस जो हैं वो बाइंड होंगी, तो उसे आप बिल्कुल भी कट ना करें। आपको इसमें कुछ भी काटने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ उसमें जो कटिंग का सेक्शन होगा वहाँ पे ऑलरेडी कट मार्क्स दिया होगा, आप उसे कट करके अलग कर लें। ये सारे जो बॉक्सेस हैं मैंने सीधे डायरेक्टली मैन्युफैक्चर कंपनी से मंगवाई है। मेरी एक फ्रेंड ने मुझे इसका नंबर दिया था, मैं आप सबके साथ उन फैक्ट्री उस फैक्ट्री का नंबर शेयर कर दूंगी, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर चेक कर लें उसे। काफ़ी रीज़नेबल प्राइस में हमको ये मार्केट की जगह मैन्युफैक्चरर कंपनी या होलसेलर से मिल जाता है, तो कोशिश करें कि आप इसे डायरेक्टली फैक्ट्री या कंपनी से ही मंगवाएँ। और आप इसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी फैक्ट्रीज़ या कंपनी है जो Cavity boxes, मिठाई के बॉक्सेस बनाती हैं। आप गूगल पर सर्च करें तो आपको सब कुछ वहाँ पर मिल जाएगा। बट मुझे इसका नंबर मेरी एक फ्रेंड ने दिया था। So once again thank you for her also. और ये सारी Cavity boxes मैं यहाँ पर क्रिएट करूँगी और उसके बाद मैंने जितने भी बल्क ऑर्डर्स बनाए हैं, जितने भी तरह के चॉकलेट्स बनाए हैं, मेरे बहुत सारी चॉकलेट्स हैं, अलग अलग शेप्स की हैं, अलग अलग डिज़ाइंस की हैं, अलग अलग फ्लेवर्स की चॉकलेट्स हैं। तो वो जिसमें जिस तरह के बॉक्स मैंने लोगों के साथ शेयर किया है कि मुझे ये चॉकलेट्स इस तरह की चीज़ों में देना है या इसका ये प्राइस है या फिर इसके ये फ्लेवर्स हैं, इसमें इतनी पीसेस हैं, वो मैं इसके बाद फिर सबको एक साथ बैठ करके अरेंज करने वाली हूँ। तो आप भी इस तरह से वर्किंग करें फ्रेंड्स। आप एक बार में बल्क ऑर्डर पहले मंगा लें, क्योंकि फैक्ट्री हमको एक दो बॉक्सेस के लिए परमिट नहीं करती है। आप 10 से 20 बॉक्स, चालीस बॉक्स, जिस तरह से आपकी नीड है आप वैसे बॉक्सेस मंगा लें। आप देख सकते हैं ये Cavity tray है। इस तरह के Cavity tray डाल करके मैं ये एक बॉक्स जो है 24 कैविटी के चॉकलेट के लिए मैंने प्रिपेयर कर लिया है और आप इसे इसके बाद इसके लिड में अंदर की ओर डाल करके सेट कर दें। जब आप इस तरह के Cavity boxes पे चॉकलेट्स डालें तो उसमें आप बटर पेपर का जो जो बटर पेपर होता है वो ऊपर से कवर करें और नीचे उसमें जब चॉकलेट्स रखेंगे तो आप पेपर कप ज़रूर यूज़ करें, तो आपका जो चॉकलेट है बिल्कुल सेफ़ रहेगा, मेल्ट नहीं होगा। आ, ये देखिए मैंने एक वुडन बॉक्स लिया है, इसको भी मैं आपके सामने बनाकर दिखा रही हूँ। इसमें 12 पीस का कैविटी बॉक्स मैं यहाँ पे क्रिएट करने वाली हूँ। अलग अलग तरह के मैंने जो चॉकलेट्स प्रिपेयर किए हैं उसके अलग अलग प्राइजेज़ हैं। चॉकलेट की प्राइस को लेकर के आप सबको बहुत ज़्यादा डाउट्स हैं, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन्स हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं उससे रिलेटेड। मैं जल्द ही उससे रिलेटेड भी एक वीडियो लेकर आने वाली हूँ ताकि आपके वो सारे डाउट्स भी बिल्कुल मैं क्लियर कर सकूँ। आई होप कि आप सबको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं और आ, मैं आप सबके सारे डाउट्स क्लियर करने की कोशिश करती हूँ ताकि आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा देखें और आपको भी वो सारे डाउट्स जो मुझे मेरे मन में आते थे और मैं भी कई लोगों से एक टाइम पे वीडियो में ये क्वेश्चन किया करती थी और मुझे मेरे डाउट्स क्लियर नहीं होते थे, तो आई होप कि मैं आप सभी लोगों के सवालों का जवाब दे पा रही हूँ। अगर मैंने अभी तक किसी के सवाल का जवाब नहीं दिया है तो रियली सॉरी, मैं फिर भी एक बार ज़रूर कमेंट बॉक्स चेक करती हूँ कि अगर किसी का सवाल रह गया हो तो मैं उसे भी सेटिस्फाई कर सकूँ अपने रिप्लाई से। इसमें थैंक यू के नोट्स आते हैं, कॉन्ग्रेचुलेशंस के नोट्स आते हैं, वेलकम के नोट्स आते हैं। ये सारी चीज़ें आप एक बार में जब भी आप फैक्ट्री में, मैं सजेस्ट करूँगी फ्रेंड्स कि जब भी आप कोई बल्क ऑर्डर करते हैं, जब भी आप कोई चीज़ बाहर से मंगा रहे होते हैं, क्योंकि वो एक बल्क ऑर्डर होता है, एक बार में चीज़ें आती हैं और फैक्ट्रीज हमसे कैश ऑन डिलीवरी में ये सारी वर्किंग नहीं करते, वो मोस्टली हमसे पहले जो है पेमेंट क्लियर करवाते हैं, उसके बाद ही वो हमें इन सारी चीज़ों को फॉरवर्ड करते हैं। तो आप अपने जो डिटेल्स हैं, आपकी जो ऑर्डर्स हैं, उन्हें पहले रीचेक कर लें और रीचेक करने के बाद आप चाहें तो वो मेल में उस मेल को सेव कर लें और बहुत अच्छे से ध्यान रखें कि आपने क्या-क्या चीज़ें किस हिसाब से ऑर्डर की हैं। कैविटी ट्रेज़ आपने कितनी ऑर्डर की हैं, उसके लिड आपने कितने ऑर्डर किए हैं, उसके बॉक्स आपने कितने ऑर्डर किए हैं। पता चला आपने बॉक्सेस तो अच्छे से ऑर्डर कर लिए, कैविटी ट्रेज़ भी आ गए, बट आपने लिड को बीस की जगह आपने दस पीस कर दिया तो फिर आपको प्रॉब्लम होगी। फिर वो दस पीस मंगाने के लिए आपको शिपिंग चार्ज लगाना होगा। और दिवाली का सीज़न होता है तो ये लोग भी बहुत बिज़ी होते हैं, तो वो एक बार में बल्क ऑर्डर्स भेजते हैं, वो तुरंत तुरंत आपको पॉसिबल नहीं है मिल पाए। इसलिए आप ये चीज़ें जब भी ऑर्डर करें, मैं बहुत ध्यान से बोलूँगी फ्रेंड्स कि आप इसको अच्छे से नोट कर लें कि बल्क ऑर्डर मंगाते समय आप अपनी सारी चीज़ों को रीचेक करें और उसके बाद ही उसका पेमेंट करके उसे ऑर्डर करें। ये देखिए इस तरह से मैं सारे Cavity boxes बना ले रही हूँ। आप चाहें तो Cavity boxes पहले क्रिएट कर लें, उसके बाद चॉकलेट्स बनाएं। आ, मैंने यहाँ पे पहले चॉकलेट्स प्रिपेयर कर लिए हैं। जब तक मैंने चॉकलेट इसमें नहीं डाला है तब तक मेरी सारी चॉकलेट्स जो हैं फ्रिज सेक्शन में रखी हुई हैं। अगर आपके पास फ्रिज में ज़्यादा जगह नहीं है तो आप चॉकलेट्स को रैप करके, आ, मैंने पहले भी बताया था, कोई एक कार्टून ले लें और उसके अंदर आप बबल रैप लगा दें, या बबल रैप अगर आपके पास नहीं है तो आप थर्मोकोल सेट कर लें और उसके बाद उसके अंदर आप सारी चॉकलेट्स रख लें, या फिर आप बड़े-बड़े एयर कंटेनर बॉक्सेस आते हैं, आप उसके अंदर अपनी चॉकलेट्स को प्रिपेयर करके बाहर भी रख सकते हैं, वैसे में वो मेल्ट नहीं होगी। चॉकलेट की जो एक्सपायरी डेट होती है वो ऐसे तो वन ईयर होती है, बट हम क्लाइंट को हमेशा यही कहते हैं कि आप थ्री टू फोर मंथ में ही इसे यूज़ करें, क्योंकि वन ईयर उसकी एक्सपायरी डेट तो ज़रूर होगी बट उसके टेस्ट की कोई गारंटी हम नहीं ले सकते हैं। इसलिए आप कोशिश करें कि थ्री टू फोर मंथ से बिफोर तक ही आप चॉकलेट्स को स्टोर करें, उससे ज़्यादा कोशिश करें कि आप चॉकलेट्स स्टोर ना करें। ये देखिए मेरा वुडन बॉक्स भी तैयार हो गया है। इसमें मैं किस तरह से चॉकलेट्स फिल करूँगी, उसे उसके बाद कैसे डेकोरेट करूँगी, ये सारी चीज़ें मैं बताऊँगी। आप देख सकते हैं मैंने बारह कैविटी के दिवाली के जो बॉक्सेस होते हैं। ये देखिए मैंने थैंक यू का नोट्स मंगवाया है, ट्रांसपेरेंट लिड भी मैंने मंगवाए हैं। अगर मैं Cavity boxes को इस तरह के बॉक्स में ना डालूं कैविटी ट्रे को, तो मैं डायरेक्टली ऊपर से ट्रांसपेरेंट लिड लगाकर भी उसे सेल कर सकती हूँ। इसको आपको टेपिंग करनी होगी और उसके बाद इसे थोड़ा सा आप डेकोरेट कर लें, थैंक यू का नोट आप लगा दें या अपने फर्म का कोई स्टिकर लगा दें। इस तरह के शुभ दीपावली के स्टिकर्स आते हैं, ये सारी चीज़ों के साथ भी आप इसे डेकोरेट कर सकते हैं। ये देखिए एक ट्रे है जिसमें साइड में छोटे चॉकलेट्स के लिए और बीच में एक बड़ा चॉकलेट आप ले सकते हैं, जिससे लड़ी बम वगैरह बनता है, आप उसके लिए भी बना सकते हैं। पाँच पाँच की कैविटी ट्रेज मिलती हैं मार्केट में। तो कई तरह के ऐसे Cavity tray और उसके बॉक्सेस मार्केट में अवेलेबल हैं। आपका जो बजट है, आप जिस तरह का चॉकलेट्स प्रिपेयर कर रहे हो उसके अकॉर्डिंग ये सारी चीज़ें सेट करें। मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं फिर मिलूँगी आप सबके साथ इसी तरह के वीडियोज़ के लिए। तब तक के लिए बाय बाय।